चलो एक पार्टिकल है मूब करता है इस स्पेस में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक चलो एक पॉइंट है इस स्पेस में यह हम लोग का x-axis है और यह हम लोग का y-axis है clear है this is the x-axis this is the y-axis a point move from this point a point a to point b चलो point a से point b तक कोई पार्टिकल मूब कर गया और इसका पॉजीशन रेक्टर आरवन है और इसका जो पॉजीशन वेक्टर है दूसरे पॉजीशन का वह आल्टू है आद है और इस पे तो फोर्स लग लग रहा हो भी वेक्टर के पाहँ में बहुत आसान कोश्चन बेसिकली वेक्टर का है ठीक है ऐसे केस में वर्ग डन कैसे निकालते हैं डॉट प्रॉडक्ट अब टूवेक्टर फोर्स और मुल्टिप्लाइट वाइड डिस्प्लेस्में displacement vector क्या होता है चेंज इन पोजीशन वेक्टर तो चेंज इन पोजीशन वेक्टर डेल्टा आर कैसे निकालते हैं final में से initial को गटा देते हैं final vector minus initial vector final vector r2 इतना r2 कितना है 4z cap plus 3k cap plus 3k cap minus 2i cap और plus 5z cap जब आप इसको घटाओगे इसमें से minus करोगे तो finally जो हम लोगों को मिलेगा position vector वो 2i cap minus minus plus 2i cap और plus 3k cap ठीक है और यह minus 5k cap और यह minus z cap ठीक है this is the final position vector ठीक है यह change in position vector this is the final change in position ठीक है जब यह particle यहां से चल जाएगा तो उसका displacement vector इतना होगा और उसकी direction इस वेक्टर की जो direction है वो initial से final ऐसे कुछ आएगी इस इस देल्टा आर initial से final ठीक है clear है अब इसमें dot product है जो force है 4i cap plus z cap लग रहा है 4i cap 4i cap plus 3z cap लग रहा है तो इसमें dot लेना 4i cap plus 3z cap का तो work done जो आ जाएगा work done is equal to 4i cap plus 3z cap के साथ इसका dot ले लो 2i cap plus 3k cap और minus j cap i cap की dot सबको लेने आता होगा 2 का 2 i का i ठीक है और j का j मतलब 4 multiplied by 8 और j यह आ जाएगा minus 3 और k का हो जाएगा 0 आइक का i j का j और k का k के का को कोई है यह नहीं ठीक है मतलब यह जाएगा मतलब यह जाएगा 5 j जूल इस फाइनल सलूशन इस फाइब जूल हम ठीक है तो यह जो है फाइब जूलिस का फाइनल सेलूशन है ठीक है आई होप कि यह आपको समझ में आ गया हुआ कुछ नही है इस बहुत आसान है और बहुत बात पूछा गया है ठीक है छब पुछ?